हेलो दोस्तों, वेलकम है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। आज हम बात करेंगे इटली के पेपर्स के बारे में कि इटली में लीगली कैसे जा सकते हैं, वहाँ पे पीआर कैसे हो सकते हैं। कंप्लीटली इस टॉपिक में आज हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों आपको बता दें कि इटली में दो तरह के पेपर्स होते हैं। एक होते हैं नाइन मंथ्स वाले पेपर, जिनको नौ महीने वाले पेपर भी बोला जाता है, ये सीजनल पेपर होते हैं। और दूसरे होते हैं लबोसबिर पेपर्स, जिनको परमानेंट पेपर भी बोला जाता है। जो नाइन मंथ्स वाले पेपर होते हैं उनके नाम से क्लियर होता है कि ये पेपर नाइन मंथ के लिए वैलिड होते हैं। कोई भी एम्प्लॉयर जैसे agriculture owner, restaurant owner, dairy farm owner इन पेपर्स को फिल कर सकता है। पेपर्स क्लियर होने के बाद ऑफिशियल लेटर मिलता है, जिसके बाद एम्प्लॉयर को nulla osta means no objection letter के लिए अप्लाई करना पड़ता है। बट कंडीशन इसमें ये होती है कि जो एम्प्लॉयर, ठीक है ना, ये पेपर फिल करता है तो वो वहाँ पे मिनिमम इक्कीस हजार यूरो से ज़्यादा खुद मीन्स वहाँ पे टैक्स पे करता होना चाहिए। नलास्ता मिलने के बाद जो इंडिया की इटालियन एम्बेसी है उसमें कैंडिडेट अपनी फाइल के साथ नलास्ता सबमिट करता है। कुछ ही दिन के बाद आपको आपकी पासपोर्ट और वीज़ा मिल जाता है, जो कि नाइन मंथ्स के लिए वैलिड होता है। उसके बाद कैंडिडेट इटली चला जाता है। इटली जाने ही सबसे पहले वहाँ पे सोजोर्नो मीन्स रेजिडेंस परमिट के लिए अप्लाई करना पड़ता है, जिसके साथ ही आपको वहाँ पे काम करने और रहने की परमिशन मिल जाती है, जिसमें अप्रॉक्सीमेटली दो से तीन महीने का टाइम लग जाता है। नाइन मंथ्स तक आपको वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, बट आफ्टर नाइन मंथ्स या तो आपके पेपर जो है वो दोबारा से भरने पड़ेंगे, मीन्स रिन्यू करवाने पड़ेंगे, या आपको वापस इंडिया आना पड़ेगा। अगर आपकी अपने एम्प्लॉयर के साथ अच्छी अंडरस्टैंडिंग है तो आपको वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आती है। और जब भी वहाँ पे परमानेंट पेपर ओपन होते हैं तो आप अपने एडवोकेट की हेल्प से पेपर फिल कर सकते हैं, जिसके लिए आप और आपका एम्प्लॉयर टैक्स पे करता है। नलास्ता पेपर भी वही, सिर्फ वही एम्प्लॉयर फिल कर सकता है जो वहाँ पे इक्कीस हजार यूरो से ज़्यादा टैक्स पे करता है। और कैंडिडेट को एक एम्प्लॉयर के पास जितना टाइम हो सके ज़्यादा काम करे, बिकॉज़ क्योंकि पता क्या है, इसमें पे स्लिप्स लगती हैं। अगर एक एम्प्लॉयर के पास आपने तीन महीने चार महीने काम किया है तो उसकी तीन चार महीने की पे स्लिप्स होंगी, उसके बाद दूसरे एम्प्लॉयर की होंगी। अगर आपका, ठीक है ना, एक ही एम्प्लॉयर के पास आप काम कर रहे हैं तो उसके बाद परमानेंट के लिए आपको वहाँ पे बहुत सारी उसमें आपको बेनिफिट मिल जाता है। उसके बाद आपको वहाँ पे रेजिडेंसी परमिट मिल जाता है और टू टू थ्री ईयर्स आप और आपका एम्प्लॉयर जो टैक्स पे करता है वो पेपर लगाने होते हैं। देन आप अपने एडवोकेट की हेल्प से परमानेंट रेजिडेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट आपका एक कंडीशन है कि आपका वहाँ पे किसी कंप्लेंट में नाम नहीं आना चाहिए, कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए। सो होपफुली उम्मीद है कि आपको इटली के पेपर का जो कंसेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। जैसे कि आजकल बहुत कुछ चल रहा है कि ये पेपर ओपन हो गए हैं, ठीक है ना, इसकी ये ये सारी चीज़ें कुछ बहुत सी फेक चल रही हैं।